आँखों के सामने अपने जवान बच्चों को खो चुके हैं ये फिल्मी सितारे। एक ने तो मार ली थी खुद को गोली। किसी माता पिता के सामने अगर उसके बच्चे दुनिया को छोड़ दें, इससे बड़ा दुख किसी भी माँ बाप के लिए शायद ही हो सकता है। बॉलीवुड में ऐसे बहुत से दिग्गज सितारे हैं, जिनके बच्चों का उनकी आँखों के सामने निधन हो गया। बॉलीवुड कलाकारों के किसी बच्चे ने आत्महत्या कर ली तो किसी का बीमारी की वजह से निधन हो गया। बच्चों के अचानक निधन होने से ये कलाकार पूरी तरह से टूट गए थे। आज हम आपको इस वीडियो में बॉलीवुड के ऐसे सितारों के बारे में बताने जा रहे हैं, जिन्होंने अपनी आँखों के आगे अपने जवान बच्चों को खो दिया है। गोविंदा, नब्बे के दशक में बॉलीवुड फ़िल्मों में राज करने वाले अभिनेता गोविंदा के दो बच्चे हैं, एक बेटा और एक बेटी। शायद आपको ये बात ना पता हो कि अभिनेता गोविंदा की एक बेटी और थी। गोविंदा ने साल उन्नीस सौ सतासी में सुनीता से शादी रचाई थी। गोविंदा के अचानक शादी रचाने से सभी हैरान रह गए थे। सुनीता से शादी के बाद गोविंदा की पहली संतान एक बेटी हुई थी, जिसको गोविंदा ने पैदा होने के चार महीने बाद खो दिया था। कहा जाता है कि गोविंदा की बेटी समय से पहले ही पैदा हो गई थी, जिस वजह से बच्ची ने कुछ महीने बाद दम तोड़ दिया था। बेटी की मौत से गोविंदा पूरी तरह से टूट गए थे। अनुराधा पौडवाल। अनुराधा पौडवाल की गिनती बॉलीवुड की बेहतरीन गायिका के रूप में की जाती है। अनुराधा ने बॉलीवुड के बहुत से सुपरहिट गानों को अपनी आवाज़ दी है। बता दें कि अनुराधा ने अपनी आँखों के सामने अपने बेटे को खो दिया था। अनुराधा के बेटे का नाम आदित्य पौडवाल था। माँ अनुराधा की तरह आदित्य भी गायक ही थे। साल 2020 में किडनी फेल होने की वजह से अचानक आदित्य की मौत हो गई थी। बात की जाए आदित्य की उम्र की तो आदित्य महज 35 साल के थे। कम उम्र में ही आदित्य ने दुनिया को अलविदा कह दिया था। कबीर बेदी। अभिनेता कबीर बेदी ने साल 1971 में बॉलीवुड में कदम रखा था। कबीर बेदी एक एक्टर ही नहीं, बल्कि दमदार आवाज़ के भी मालिक हैं। कबीर ने हॉलीवुड की बहुत सी फ़िल्मों की हिंदी डबिंग में अपनी दमदार आवाज़ का जादू चलाया है। बता दें कि अभिनेता कबीर बेदी ने अपनी ज़िंदगी में अभी तक चार शादियाँ की हैं। कबीर की चौथी बीबी तो उनकी बेटी पूजा बेदी से महज चार साल छोटी है। आपको जानकर हैरानी होगी कि कबीर के 25 साल के बेटे ने आत्महत्या कर ली थी। कहा जाता है कि कबीर के बेटे सीजोफ्रेनिया नाम की मानसिक बीमारी से जूझ रहे थे और इसी वजह से उन्होंने खुद को गोली मारकर आत्महत्या कर ली थी। शेखर सुमन। शेखर सुमन की गिनती बॉलीवुड के जाने माने अभिनेताओं में की जाती है। फ़िल्मों में काम करने के अलावा शेखर सुमन ने बहुत से टीवी शो और रियलिटी शो में भी काम किया है। बता दें कि साल उन्नीस सौ तिरासी में शेखर सुमन ने अलका नाम की महिला से शादी की थी। शादी के बाद उनके दो बेटे भी हुए। बड़े बेटे का नाम आयुष सुमन था और छोटे बेटे का नाम अध्ययन सुमन। शेखर सुमन ने अपने बड़े बेटे को तब खो दिया था जब उनके बेटे की उम्र 11 साल की थी। कहा जाता है कि शेखर सुमन के बड़े बेटे आयुष सुमन को दिल से जुड़ी बीमारी थी और इसी वजह के चलते उन्होंने बहुत कम उम्र में दुनिया को अलविदा कह दिया था। महमूद। महमूद बॉलीवुड के एक बेहद लोकप्रिय अभिनेता रह चुके हैं। महमूद ने अपनी ज़बरदस्त कॉमेडी से दुनिया भर को दीवाना बना रखा था। उस दौर में महमूद की कॉमेडी को टक्कर देने वाला कोई भी अभिनेता बॉलीवुड में मौजूद नहीं था।
सालों पहले दुनिया को अलविदा कह चुके अभिनेता महमूद के बेटे, जिनका नाम मैक अली था, उनका निधन तब हो गया था जब वो महज इकतीस साल के थे। कहा जाता है कि महमूद के बेटे को कार्डियक अरेस्ट आया था, जिस वजह से हॉस्पिटल ले जाते समय उनका निधन हो गया था। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें।